Hello दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Chopra education और मैं हूं Harsahay chopra. दोस्तों, उड़ीसा स्टेट, बेंगलोर सेंटर व सिलीगुड़ी सेंटर के लेफ्ट आउट स्टूडेंट की neet की exam जो बीस मई दो हज़ार उन्नीस को होनी है, उसके admit card N T A ने अपने website N T A NEET dot nic dot in पर अपलोड कर दिए हैं। इस रिगार्डिंग उसने एक नोटिस डाला है। तो जैसे ही हम इसकी साइट पर विजिट करते हैं तो इसमें न्यूज़ एंड इवेंट्स में नीचे NEET U G two thousand nineteen Orissa revised admit card का नोटिस डाला है। इस पर क्लिक करेंगे तो ये पब्लिक नोटिस डाउनलोड हो जाता है। इसमें लिखा है कि जो पाँच मई दो हज़ार उन्नीस को जिन स्टूडेंट की एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो गई थी, उन स्टूडेंट्स की एग्ज़ाम बीस मई दो हज़ार उन्नीस को दस बजे से एक बजे के बीच में है और इनका सेंटर सेम ही है और रिवाइज्ड admit card issued कर दिए गए हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप इन कॉन्टैक्ट अस में जाके इनको मेल भी कर सकते हैं और इनसे फ़ोन से बात भी कर सकते हैं। अभी ये आपको admit card दोबारा से डाउनलोड करना होगा, जो रिवाइज्ड admit card है। एग्ज़ाम सेंटर सेम है लेकिन डेट और टाइम चेंज है, क्योंकि जो पाँच मई को एग्ज़ाम हुई थी उसका टाइमिंग दो से पाँच बजे तक था और डेट पाँच मई थी। लेकिन इस बार जो एग्ज़ाम होनी है लेफ्ट आउट पर्सन्स की, उनकी बीस मई को एग्ज़ाम है और दस बजे से एक बजे तक के बीच में है। अभी admit card download के लिए आपको वेबसाइट पर जाना है। वो वेबसाइट पर जाने के बाद होम सेक्शन में डाउनलोड admit card का ऑप्शन लिखा है फोर्थ नंबर पर, इस पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, इसमें इंटर एप्लीकेशन नंबर डालना है, इसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालनी है और सिक्योरिटी पिन डालना है जो नीचे लिखा हुआ है। इसमें सबमिट करेंगे तो आपका admit card download हो जाता है। तो आप ये रिवाइज्ड admit card download करके एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी थी admit card के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकॉन प्रेस करके रखें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि इस प्रकार की जानकारी हम लेके आते रहते हैं। तो मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, तब तक लेते हैं आपसे विदा। जय हिंद।